एवरीवन, अभी रिसेंटली जजमेंट आया है कोर्ट का, जहाँ पे कोर्ट ने ये माना है कि अजान is an integral part of Islam, but azaan through loudspeaker is not an integral part of Islam. आइए देखते हैं। ये एक पीआईएल थी और पिटिशन का नाम था अफजल अंसारी, जो लोकसभा के एमपी हैं फ्रॉम गाजीपुर और रिस्पोंडेंट थे स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश। यहाँ पे इन्होंने बोला कि सबसे पहले अजान होना मना किया जा रहा है in Ghazipur Uttar Pradesh through loud speakers, और ये मांगा है उन्होंने कि अजान को अलाउ किया जाए बाय वन पर्सन, जिसको कहते हैं मुअज्जिन, who is an authorised person to give azaan in a mosque. ये बात उन्होंने मांगी थ्रू लाउड स्पीकर। अब सवाल ये था कोर्ट के सामने कि क्या एक ऐसा ऑर्डर किया गया है अगर जिससे कि मना किया जा रहा है अजान देने के लिए थ्रू लाउड स्पीकर, तो क्या ये आर्टिकल 25 का वायलेशन होगा? और दूसरा सवाल ये कि अगर एक व्यक्ति मुअज्जिन ऑथराइज पर्सन अजान देता है अकेला, तो क्या ये गवर्नमेंट का ऑर्डर जो ये कहता है कि कोई भी रिलीजियस प्रेयर नहीं होगी किसी भी धार्मिक स्थल पे कोविड के बीच में, क्या ये ऑर्डर सही है? आइए देखते हैं। कंटेंशन क्या है पार्टी का। तो सबसे पहले पिटिशनर ने ये बोला कि azaan through loudspeaker is an integral part of Islam, ये बात इसने बोल दी। अब सरकार ने क्या बोला कि आर्टिकल 25 जो बात करता है right to freedom of religion की, वो एक इंफीरियर फंडामेंटल राइट है, क्योंकि वो subject to all the fundamental rights है, इंक्लूडिंग पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी और हेल्थ। और साथ ही इनका काम वायलेट कर रहा है rule 5 of the noise pollution regulations, जो ये कहता है कि अगर आपको लाउड स्पीकर का इस्तेमाल करना है तो आपको अथॉरिटी की परमिशन लेनी पड़ेगी। अब देखिए गवर्नमेंट की गाइडलाइन क्या आई थी इसमें, तो होम अफेयर्स ने ये बोला था, था कि places of worship shall be closed for all the public, religious congregations are strictly prohibited. तो ये ऑर्डर भी आ चुका था। अब हमको ये फैसला करना है कि क्या अजान जो है एक व्यक्ति दे सकता है। जजमेंट की बात करते हैं तो देखिए इस जजमेंट में काफ़ी सारे डिसीजंस को कोट किया गया है और उसके हिसाब से फैसला दिया गया है। आइए देखते हैं। तो सबसे पहला जजमेंट था कैलकाटा हाई कोर्ट का ओम बिरंगा का केस का वर्सेस स्टेट, जहां पे यह बोला गया कि आर्टिकल 25 को देखना पड़ेगा with article 19(1)A which is freedom of speech and expression. और दूसरी बात ये बोली गई कि sound is a known source of pollution. एक अगला केस है Mohammad Mufti Saeed versus state of West Bengal, जहां पे कैलकाटा हाई कोर्ट ने यह बोला कि इस्लाम का एसेंशियल पार्ट है अजान, लेकिन माइक्रोफोन का यूज जो है वो एसेंशियल पार्ट नहीं है। ये डिसीजन ऑलरेडी हो चुका है बाय कैलकाटा हाई कोर्ट। अब एक जजमेंट और भी कोट करा गया है जिसका नाम है church of God versus K K R Majestic 2000, जहां पे यह बोला गया कि नो रिलीजन और religious sect can claim the use of loudspeaker as essential part of article 25। यानी कि कोई भी धर्म या धर्म का कोई भी सेक्ट ये क्लेम नहीं कर सकता कि लाउड स्पीकर जो है उनका इंटीग्रल पार्ट है उनके धर्म का। और साथ ही ये बोला गया कि आर्टिकल 19(1)A को देखिए और देखिए आर्टिकल 21 को, क्योंकि किसी भी व्यक्ति को आप फोर्स नहीं कर सकते कुछ सुनने के लिए जो वो सुनना नहीं चाहता।
P A Jacob versus superintendent of police, जहाँ पे ये बोला गया कि right to speech implies right to silence. तो यहाँ पे पूरा नज़रिया बन रहा है इस तरह से कि अजान को लाउडस्पीकर से अलाउ नहीं किया जाएगा। एक अगला केस और है Masoor Ahmad versus state of Uttar Pradesh, जहाँ पे यह बोला गया कि यूज ऑफ लाउड स्पीकर्स या sound amplifying systems for purpose of azaan can be refused on grounds of sound pollution and to maintain peace. तो यहाँ पे भी बात बोल दी गई कि जहाँ पे यह बोला गया कि मॉस्क में अगर आप अजान देते हैं थ्रू लाउड स्पीकर्स तो इस पे हम रोक लगा सकते हैं on grounds of sound pollution and to maintain peace. ऐसे जजमेंट्स ऑलरेडी हो चुके हैं। एक केस और है बहुत ही इंपॉर्टेंट है रामलीला इंसिडेंट का, जहां पे यह बोला गया कि right to sleep have always been treated as a fundamental right. Court ने क्या कंक्लूड किया ये देखते हैं। कोर्ट ने कहा कि AZAAN is an integral part of Islam. Rule 5 of noise pollution act, जहां पे बोला कि लाउड स्पीकर, वहां पे कोई और भी डिवाइस हो ऑफ साउंड एम्पलीफाइंग तो वो भी इसमें आती है, और आप इसका यूज़ करते हैं अगर without the permission of authority तो वायलेट करेगा रूल 5 को। शेड्यूल ऑफ 2000 बोल रहा है कि 10 से लेकर 6 बजे तक सुबह 10 P M to 6 A M ये नाइट टाइम होता है, और इसके बीच में किसी भी तरह की आवाज़ लाउड स्पीकर से, साउंड एम्पलीफाइंग डिवाइसेस से नहीं हो सकती है। एक बात और बोली गई कि राइट टू रिलीजन में ये शामिल है कि राइट टू अजान बाय वॉइस। फिर ये बोला गया कि अजान रिसाइटेड बाय मुअज्जिन, यानी कि single person who is authorised from minars is allowed but without any amplifying devices. तो ये बात मान ली गई इनकी कि एक व्यक्ति सिंगल अजान दे सकता है वहां पे जाके who is authorised, but he should be without any amplifying devices और लाउड स्पीकर्स। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो उसको लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। Thank you.